वेलकम बच्चों in this another lecture of classification of animal kingdom. पिछले लेक्चर में हमने फाइलम एस्केलमेंथिस के जनरल कैरेक्टर्स के बारे में डिस्कशन किया है और आज का जो हमारा लेक्चर रहेगा उसमें हम फाइलम एस्केलमेंथिस के जो मेंबर्स हैं, उनके जो एग्जाम्पल्स हैं, उनके बारे में डिस्कस करेंगे। और मैं शुरुआत करना चाहूँगा एस्केरिस से। ये इसका रिप्रेजेंटेटिव एनिमल है एस्केरिस, और जो कॉमन स्पीशीज़ है वो है एस्केरिस लुम्ब्रिकॉइडिस। बच्चों, ये जो एस्केरिस है ये हमारी स्मॉल इंटेस्टाइन में पैरासाइट है, ह्यूमंस में small intestine parasite in humans. और दूसरा ये कि ये मोनोजेनेटिक है। ये जो पैरासाइट है ये मोनोजेनेटिक है, मतलब इसमें एक ही होस्ट है, सिंगल होस्ट। तो इससे पहले जो हमने डिस्कशन किए थे फेशियोला हिपेटिका, वो डाइजेनेटिक पैरासाइट था, उसमें दो होस्ट थे, एक शीप और गोट, दूसरा स्नेल था। फिर हमने टीनिया सोलियम और टीनिया सेजिनेटा के बारे में डिस्कशन किया टैप वॉर्म्स में, जिसमें प्राइमरी होस्ट ह्यूमन है, मैन है, और जो सेकेंडरी होस्ट है वो या तो पिग है या फिर उसमें बीफ काउ जो वगैरह होते हैं वो उसके सेकेंडरी होस्ट थे। तो वहाँ जो पुराने एग्जाम्पल्स हैं हमारे वो वो डाइजेनेटिक पैरासाइट के हैं। एस्केरिस में एक ही पैरा एक ही होस्ट है और इसलिए हम इसे मोनोजेनेटिक पैरासाइट कहते हैं। तो ये मोनोजेनेटिक पैरासाइट है, इसका एक ही होस्ट है, single host, and that is to human, correct. मैंने यहाँ ऊपर बता दिया कि ये ह्यूमन में कहाँ रहता है, तो ये ह्यूमन की स्मॉल इंटेस्टाइन में रहता है। अब देखिए हमारे पास यहाँ पर एक डायग्राम है और उस बारे में बात करें, ये ये थोड़ा सा मैंने स्केच बनाया है और ये बिल्कुल भी प्रोपोर्शनेट नहीं है, पर मुझे सिर्फ ऑर्गन्स के बारे में डिस्कशन करना है, तो मैंने उन ऑर्गन्स के बारे में डिस्कशन उन्हीं का डायग्राम बनाया है। इसको मैं थोड़ा छोटा कर देता हूँ, हमको इसकी अभी अब ज़रूरत नहीं है, एक तरफ रख देते हैं इसको। ये आपको समझ में आ ही गया, ये आपको अपने नोट्स में लिखना ही है। अब ज़रा देखिए कि जो एस्केरिस है वो यहाँ रहेगा इस जगह पर ये यहाँ रहते हैं, स्मॉल इंटेस्टाइन में मान लीजिए। और जैसा कि मैंने आपको पहले बताया कि ये यूनिसेक्सुअल होते हैं, तो इसमें मेल और फीमेल एस्केरिस जो होंगे वो यहीं रहेंगे। और ये जो डायग्राम मैंने इस तरह से बनाया है कि वो सेक्सुअल इंटरकोर्स कर रहे हैं और सेक्सुअल इंटरकोर्स करने के बाद जो फीमेल है वो अपने एग्स जो है वो इंटेस्टाइन में ही रिलीज़ करती है। और इस तरह से जो फीकल मैटर है, जो अनडाइजेस्टेड फूड है, उसी के साथ ये जो अंडे हैं ये बाहर आ जाएंगे। तो आपको इसका लाइफ साइकिल मैं आपको एक्सप्लेन करने जा रहा हूँ और आपको इसको ध्यान से समझना है। शुरुआत करिए मैंने यहाँ से, यहाँ मैं नंबर वन लिख देता हूँ। मेल और एस फीमेल एस्केरिस दोनों किसी की बॉडी में है, किसी ह्यूमन की बॉडी में है और वहाँ उन्होंने सेक्सुअल इंटरकोर्स किया। आपको याद होना चाहिए, इनमें कॉपुलेशन होता है, इनमें फर्टिलाइजेशन इंटरनल होता है और इंटरनल फर्टिलाइजेशन के बाद जो फीमेल है वो फर्टिलाइज्ड एग्स को बाहर रिलीज़ करती है। तो जो एग्स हैं ये बाहर आ जाएंगे, eggs are released out through faecal matter. ठीक है बच्चों, फीकल मैटर का मतलब जो स्टूल है उसे हम फीकल मैटर कहेंगे, यानी कि जो अनडाइजेस्टेड फूड, जो डिफिकेशन हम करते हैं, फीकल मैटर स्टूल, उसी के साथ ये जो एग्स हैं ये फर्टिलाइज्ड एग्स हैं और ये बाहर आ जाते हैं। अब बच्चों किसी एग को मैं ध्यान से देखूं तो उस एग में उसका एम्ब्रियो होता है, उसका एम्ब्रियो है और कुछ समथिंग वो वो जो फीकल मैटर है वो तो सॉइल में पड़ा रहेगा। सॉइल में कैसे आया ये मैं बता देता हूँ कि ये जो इन एस्केरिस का इन्फेक्शन ये तभी फैलता है जब लोग ओपन डिफिकेशन करते हैं, खुले में शौच करते हैं। हमारे जो माननीय प्रधानमंत्री जी हैं वो लंबे समय से एक प्लान चला रहे हैं, एक प्रोग्राम चला रहे हैं इंडिया में कि हम जो हैं ओपन डिफिकेशन की जो इंडिया में लोगों की टेंडेंसी है उसे मिनिमाइज़ करने की कोशिश कर रहे हैं। कई सारे टॉयलेट्स बनाए जा रहे हैं, पर ये एक बढ़िया एग्जाम्पल है कि ओपन डिफिकेशन से क्या नुकसान होता है। तो सपोज़ कोई पर्सन है, कोई ह्यूमन है, वो किसी खेत में या किसी खुली जगह में जाके उसने डिफिकेशन किया और फिर वहाँ से वो तो चला गया, लेकिन वो जो उसका फीकल मैटर है वो धूल मिट्टी के साथ आसपास जो कोई अगर खेत है जहाँ सब्जियाँ उग रही है तो वहाँ खेत में जा सकता है, हाँ, या बारिश वगैरह कुछ आती है तो पानी जब गिरेगा तो पानी के साथ वो जो अंडे हैं वो पास में किसी वाटर बॉडी में, किसी तालाब में, किसी कुएं में, वहाँ पर भी इस तरह से जा सकते हैं। और अदरवाइज़ जो है खेत में तो जा ही सकते हैं। एनिमल्स के पाँव पड़ेंगे, वो पाँव उधर लेकर जाएंगे खेत में, तो वहाँ वो इस तरह से जो वेजिटेबल्स होती है जो भी हैं वहाँ तक ये अंडे पहुँच जाएंगे। Anyway within fourteen days विद इन फोर्टीन डेज उस अंडे में एक इस तरह का लार्वा जैसा स्ट्रक्चर बन जाता है और उस लार्वा को हम फर्स्ट स्टेज लार्वा कहते हैं। फर्स्ट स्टेज लार्वा कहेंगे। कहाँ बना ये फर्स्ट स्टेज लार्वा? ये वहाँ बाहर सोइल में ही बन गया है और यहीं इसमें फर्स्ट मोल्टिंग होगी, M O U L T I N G. अब ये मोल्टिंग आपके लिए नया वर्ड हो गया, ये वर्ड आपने पहले नहीं सुना है, तो मैं आपको समझाता हूँ कि ये मोल्टिंग का क्या मीनिंग हुआ। देखो बच्चों, आपको याद होगा कि हमने जब एस्केरिस की बॉडी वॉल बनाई तो उसमें सबसे बाहर एक क्यूटिकल बनाते हैं और मैंने आपको बताया कि जो क्यूटिकल होती है वो डेड लेयर है, यानी कि वो बेसिकली नॉन सेलुलर है और प्रोटीन से बनी हुई है। अब ज़रा सोचिए कि ये हमारे पास एक एस्केरिस है, छोटा सा उसका लार्वा है और ये इसकी सरफेस पे मैं एक क्यूटिकल बना देता हूँ। ये देखिए, तो मान लीजिए मैंने इसकी सरफेस पे ये क्यूटिकल बना दी। अब क्यूटिकल क्योंकि थोड़ी हार्ड होती है, प्रोटीन की बनी होती है, रिजिड होती है, तो ये जो एनिमल है हमारा, अगर ये ग्रो करना चाहेगा इस तरह से, इसकी जब ग्रोथ होगी तो ग्रोथ हो नहीं पाएगी, क्योंकि ये जो बाहर वाली क्यूटिकल है, ये क्यूटिकल उसकी बॉडी को इलोंगेट नहीं होने देती बेटा। ये बिल्कुल वैसा ही हो गया कि अगर आपको आपके पाँव में लोहे के जूते पहना दिए जाएं और आप उन जूतों को आपको खोलने नहीं दिया जाए, और ऐसा अगर आपकी किसी बच्चे के साथ आठ नौ साल की उम्र में कर दिया जाए, तो जब वो जैसे जैसे उसकी उम्र बढ़ेगी उसका पूरा शरीर तो ग्रो कर जाएगा, लेकिन उसके पाँव जो है वो ग्रो नहीं कर पाएंगे, क्योंकि उसने ऑल the twenty four hours वो लोहे के जूते पहने हुए हैं। करेक्ट बच्चों? तो उसी तरह से वैसे ये जूते वाला एग्जाम्पल मैंने दिया है, आपको एक इंटरेस्टिंग फैक्ट बताता हूँ यहाँ, बड़ी मज़ेदार बात है कि चाइना में जो महिलाएं होती है उनके छोटे छोटे पैर जो हैं वो खूबसूरती की निशानी माने जाते हैं। तो वहाँ एक ट्रेडिशन है कि कम उम्र में ही, सात आठ नौ साल की उम्र में ही लड़कियों को लोहे के जूते पहना दिए जाते हैं, और वो इस तरह से पहनाए जाते हैं कि वो उनको खोल नहीं सकती। तो वो दिन में जागते हुए, रात को सोते हुए, हर समय वो जूते पहने रहते हैं। और इस तरह से धीरे धीरे उनकी उम्र जब चौदह पंद्रह साल की हो जाती है, जिसके बाद हड्डियों की ग्रोथ बंद हो जाए, उसके बाद ही वो जूते खोले जाते हैं। और फिर क्योंकि अब हड्डियों की ग्रोथ तो बंद हो चुकी है, तो उनके पाँव बड़े नहीं होंगे और इस तरह से उनके पाँव छोटे छोटे रह जाएंगे। तो ये वहाँ बड़े जो हैं ऐसे छोटे जो पाँव हैं वो खूबसूरत माने जाते हैं। तो वो लड़कियाँ अपने पाँव को खूबसूरत बनाने के लिए इस तरह का एक बड़ा ही पेनफुल जो है ये कस्टम है वहाँ पर, इसमें काफ़ी दर्द भी होता है, लेकिन वो सहन करते हैं और ऐसा करते हैं।
एनीवे चलो come back to the Ascaris. तो आप देखिए कि ये जो एस्केरिस है इसके ऊपर ये एक क्यूटिकल की लेयर है और जब तक ये क्यूटिकल की लेयर रहेगी एस्केरिस ग्रो नहीं कर सकता है। तो ऐसे में अगर इस एस्केरिस को एक टाइम आएगा कि इसको छः दिन हो गए, आठ दिन हो गए और अब इसको ग्रोथ करनी है, तो ग्रोथ से ठीक पहले ये जो क्यूटिकल होगी इसको शेड कर दिया जाएगा, इसको इसको उतार के फेंक दिया जाएगा। बिल्कुल उसी तरीके से जिस तरह से जो सांप होते हैं वो अपनी स्किन कास्टिंग करते हैं, अपनी स्किन को उतार के फेंकते हैं, तो उसको भी हम मॉल्टिंग कह सकते हैं, उस प्रोसेस को भी, अपनी स्किन को उतारने की। और सेम जैसे सांप अपनी केंचुली उतारता है, अपनी स्किन उतारता है, ये अपनी इस क्यूटिकल को उतारते हैं। और जैसे ही एक बार क्यूटिकल उतर जाएगी तो नई क्यूटिकल बनने में तीन चार पाँच दिन का समय लगेगा और बाय the time animal जो है उसकी थोड़ी सी ग्रोथ हो जाएगी। करेक्ट, समझ में आया आप लोगों को? पर वापस क्यूटिकल बन जाएगी इसके ऊपर मीन वाइल। अब अगर इस एनिमल को फिर से ग्रोथ करनी है तो कुछ दिन ऐसे ही रहेगा और कुछ दिनों बाद फिर से एक बार क्यूटिकल शेड ऑफ होगी। तो ऐसे रेगुलर इंटरवल पर ये अपनी क्यूटिकल को शेड ऑफ करते रहते हैं। तब तक ये ऐसा करते रहेंगे जब तक ये अपनी फाइनल जो लेंथ है उसको अचीव नहीं कर लेते हैं, यानी कि एडल्ट नहीं बन जाते हैं। एडल्ट बनने के बाद ये क्यूटिकल को शेड करने का जो प्रोसेस है उसकी रिक्वायरमेंट नहीं रहती है बच्चों। तो आपको समझ में आ गया व्हाट इज़ मॉल्टिंग. तो ये एक हमारे पास इंपॉर्टेंट टर्म है moulting, shedding of their cuticle. तो मैं यहाँ कहीं एक तरफ लिख देता हूँ मॉल्टिंग क्या होता है, shedding of, shedding of their cuticle. और ऐसा क्यों करना पड़ता है? To allow growth of the body. ठीक है बच्चों, वापस इधर आ जाएं। तो आप देखिए कि ये जो हमारा एम्ब्रियो है, इस एम्ब्रियो से लार्वा बन गया है और इस लार्वा को हमने नाम दिया है फर्स्ट स्टेज लार्वा। अब इस फर्स्ट स्टेज लार्वा में फर्स्ट मोल्टिंग होगी तो उस अंडे के अंदर ही थोड़ा सा बड़ा बना देता हूँ मैं, आ, ये इनका सेकंड स्टेज लार्वा बन जाएगा, सेकंड स्टेज लार्वा। और कहाँ बना? ये भी अभी वहीं पड़ा हुआ है सॉइल में। और बच्चों ये जो सेकंड स्टेज लार्वा है ये हाईली रेजिस्टेंट होता है एनवायरमेंटल कंडीशंस को लेकर, सूखे में, पा-, बिना पानी के ये लंबे समय तक वहाँ मिट्टी में पड़ा रहेगा, खेत में पड़ा रहेगा, कहीं पर भी पड़ा रहेगा। और मैं आपको बता देता हूँ कि maximum up to six years ये वहाँ वायबल रहता है। इसकी फर्दर ग्रोथ नहीं होगी पर ये वहाँ वायबल रहेगा, ये, ये डिस्ट्रॉय नहीं होता है वहाँ। और विद इन दिस सिक्स ईयर्स कभी भी किसी भी तरीके से ये अगर किसी ह्यूमन की बॉडी में चला जाए तो एक क्वेश्चन आपको यहाँ ये ध्यान रखना है कि which is the infectious stage for the human. तो जो इन्फेक्शियस स्टेज है वो ये रहेगी सेकंड स्टेज लार्वा, और ये ह्यूमन के बॉडी में चला जाएगा। तो अब ह्यूमन की बॉडी में कैसे जाएगा? तो ये तो ऑब्वियस है कि या तो उसने कंटामिनेटेड वाटर पानी पी लिया जिसमें ये अंडे हैं जिनमें सेकंड स्टेज का लार्वा प्रेजेंट है, या इन्होंने कहीं सब्जियां इस तरह से बिना कच्ची सब्जियां खा ली, जैसे मूली, गाजर या कुछ ऐसी पत्तेदार सब्जियां खा ली, सलाद वगैरह खा लिया और उसको इन्होंने पकाया नहीं है, तो इस तरह से ये बॉडी के अंदर एंटर करता है। तो यहाँ से अब हम इसको सीधा यहाँ इसके मुंह में आ जाते हैं हम, ठीक है। मैं यहाँ इस जगह पर इसको टर्मिनेट कर रहा हूँ, या फिर चलो आपकी कन्वीनियंस के लिए मैं इस एरो को घुमा के यहाँ ले जाता हूँ, ठीक है बच्चों। तो ये इसने खा लिया और जैसे ये इसको खाएगा, वो जो एग है वो एग ही है, एग के अंदर लार्वा है, तो उसके ऊपर शेल है, तो स्टमक में आएगा और स्टमक के में आके वो एक बार स्मॉल इंटेस्टाइन में आ जाएगा। तो यहाँ देखिए मैं इसको कलर थोड़ा चेंज कर रहा हूँ, ये ग्रीन कलर का, और जैसे ही ये यहाँ स्मॉल इंटेस्टाइन में आएगा इसकी हैचिंग हो जाएगी। हैचिंग, हैचिंग का मतलब ये उस अंडे में से बाहर आ जाएगा। और बाहर कौन आएगा हैचिंग के बाद? वो तो ऑब्वियस है कि जो सेकंड स्टेज लार्वा है, it comes out. Second stage larva comes out from the egg, from the egg after hatching. Hatching हम कहते हैं ना, जैसे अंडा फूटा और उसमें से बच्चा बाहर निकलता है, तो उस प्रोसेस को हम हैचिंग कहते हैं। तो यहाँ पर भी उस एग के ऊपर जो शेल होता है, उस शेल को तोड़ के उसमें से ये छोटा सा बिल्कुल माइक्रोस्कोपिक होता है, ज़्यादा बड़ा नहीं है ये, और ऐसे हंड्रेड्स ऑफ एग्स जो हैं वो खाने के साथ हमारी बॉडी में जा सकते हैं। और जो रिलीज़ होगा वहाँ पे वो इसका ये देखिए सेकंड स्टेज लार्वा वहाँ से रिलीज़ हो जाएगा। अब बच्चों ये सेकंड स्टेज लार्वा अभी इंटेस्टाइन में रहेगा नहीं, क्योंकि ये इसके लिए बड़ी प्रॉब्लमेटिक प्लेस है। अभी इसको बड़ा होना है, और बड़ा होने के लिए अभी तो क्योंकि साइज़ बहुत छोटी है, और बड़ा होने के लिए इसको टाइम टू टाइम अपनी जो क्यूटिकल है उसको शेड ऑफ करना पड़ेगा। और जब भी ये कभी क्यूटिकल को शेड करेगा तो हम तो जानते हैं बच्चों की जो क्यूटिकल है वो होस्ट के जो डाइजेस्टिव एंजाइम्स हैं उसके अगेंस्ट में इसको प्रोटेक्शन प्रोवाइड करती है। तो अगर ये यहीं रहेगा और बार बार क्यूटिकल को शेड ऑफ करेगा और अपनी ग्रोथ करेगा, मॉल्टिंग करता रहेगा, तो इस प्रोसेस में हो सकता है ये मर जाए, क्योंकि जैसे ये क्यूटिकल शेड ऑफ करेगा एंजाइम्स की वजह से ये डिस्ट्रॉय हो जाएगा। तो ये जो हमारा लार्वा है, सेकंड स्टेज का लार्वा, ये यहाँ इंटेस्टाइन में रुकेगा नहीं, बल्कि इंटेस्टाइन की वॉल को पंक्चर करके ये सीधा लीवर में पहुंच जाएगा। तो ये देखो लीवर में आ गया। कौन आया? वही हमारा सेकंड स्टेज लार्वा।
कौन से ब्लड वेसल से आया? तो इंटेस्टाइन से जो ब्लड वेसल लीवर को जाता है उसको हिपेटिक पोर्टल वेन कहते हैं। Hepatic portal vein, portal vein कहते हैं इसको। तो पोर्टल वेन के थ्रू ये इंटेस्टाइन से देखिए बच्चों ये लीवर में पहुंच गया और अब लीवर से ये सीधा जाएगा हार्ट में, क्योंकि लीवर का जो ब्लड है वो हार्ट में जाता है, तो ये भी हार्ट में पहुंच जाएगा। किसके थ्रू गया ये? तो यहाँ मैं आपको बता देता हूँ कि ये जो हमारी वेन है इसका नाम है सिंपली हिपेटिक वेन। फ़र्क है ये, वैसे ब्लड वेस्कुलर सिस्टम जब आगे मैं आपको पढ़ाऊँगा उस बारे में, उस समय ये सारी चीज़ें पढ़ी जाएगी आपको। अभी थोड़ा सा याद रखना पड़ेगा आपको कि लीवर से जो वेन निकल के हार्ट में जा रही है वो डायरेक्टली हार्ट में नहीं जाती, पहले वो इन्फीरियर वीना केवा में जाएगी। बट एनीवे आपको भी ये ध्यान रखना है कि लीवर से वो सीधा कहाँ पहुँचा, हार्ट में पहुँच जाएगा, और हार्ट से वो फिर वेंट्रिकल में जाएगा, और वेंट्रिकल से वो, क्योंकि हार्ट का ब्लड प्यूरिफिकेशन के लिए लंग्स में जाएगा, तो ये भी हमारा लंग्स में पहुंच जाएगा। और जैसे ही लंग्स में इस तरह के एल्वियोलाई होते हैं, तो जैसे ये वहाँ पहुँचेगा तो इसको लंग्स का जो एनवायरनमेंट है वो बड़ा पसंद आ जाएगा, क्योंकि वहाँ ठंडी ठंडी हवा बाहर से आ रही है, अंदर से बाहर जा रही है, रेगुलर वेंटिलेशन हो रहा है, हम ब्रीदिंग करते हैं ना, और वहाँ बड़े बड़े एल्वियोलाई है। तो बच्चों ये क्या करेगा लार्वा कि ये वहीं लंग्स में वहीं टिक जाएगा, वहाँ से जाएगा नहीं आगे, वहाँ रुक जाता है, ये एल्वियोलाई में पहुँच जाता है वहाँ। और वहाँ पहुँचने के बाद ये अपना नेक्स्ट जगह बड़ी फेवरेबल है उसके लिए, तो वहाँ पे ये क्या है कि अपनी सेकंड मोल्टिंग करेगा आप। और जैसे ही ये सेकंड मोल्टिंग करेगा, सेकंड मोल्टिंग के बाद में वहाँ पे थर्ड स्टेज का लार्वा बनेगा, थर्ड स्टेज लार्वा। ये ऐसे है कि एम्ब्रियो में सबसे पहले यहाँ देखो, एम्ब्रियो से फर्स्ट स्टेज लार्वा बना, फर्स्ट स्टेज लार्वा में फर्स्ट मोल्टिंग होगी तो सेकंड स्टेज लार्वा बनेगा, और इस सेकंड स्टेज लार्वा में जो सेकंड स्टेज लार्वा में जो सेकंड मोल्टिंग होगी वो लंग्स में जाके होगी, और सेकंड मोल्टिंग के बाद जो बनेगा वो थर्ड स्टेज लार्वा बनेगा। ये प्रोसेस यहाँ एल्वियोलाई में लंग्स में ही होगा। और उसके पाँच छः दिन बाद एक बार फिर से इसमें मोल्टिंग होगी यहीं लंग्स में, तो अब की बार जो मोल्टिंग हुई है वो थर्ड मोल्टिंग हुई है, और थर्ड मोल्टिंग के बाद इट इज़ ऑब्वियसली कि कौन सा लार्वा बनेगा, फोर्थ स्टेज का लार्वा बनेगा। तो दो मोल्टिंग लंग्स में होगी। और ये जो फोर्थ स्टेज का लार्वा है ये अब क्योंकि इसकी साइज भी थोड़ी बड़ी हो गई है, तो ये क्या है, ऐसे मूवमेंट करते हुए, देखो आप ध्यान से, ये इस तरह से मूवमेंट करते हुए हिलते डुलते ये ऊपर की ओर चढ़ने लगेगा, लंग्स में ऊपर की ओर चढ़ने लगेगा, और चढ़ते चढ़ते ये ट्रेकिया में आ जाएगा।
और हमारी बक्कल कैविटी में, यानी हमारे गले में टंग के पीछे आ जाएगा। और जैसे ही ये यहाँ पहुँचेगा, हमें क्या होता है बेटा, ऐसा थोड़ा सा लगता है कि जैसे कोई छोटा सा कफ या थोड़ा सा कुछ खराश सी हमें गले में महसूस होती है, तो हम ऐसा करते हैं <coughs> इस तरह का, इस तरह से हम साउंड करेंगे कि हमको लगता है कि गले में कुछ आया है, उसको निकालने की कोशिश करते हैं। तो जैसे ही हम उसको निकालने की कोशिश करेंगे, ये हमारी फेरिंग्स में आ जाएगा यहाँ पर। और जैसे ही फेरिंग्स में आया, नॉर्मली क्या है कि वो कफ इतना होता नहीं कि हम उसको बाहर स्पिट आउट करें। हम जो भी कुछ मुंह में सलाइवा बन रही है, उस सलाइवा को जब निगलते हैं, स्वेलो करते हैं, तो उसी सलाइवा के साथ हम इसको वापस निगल लेते हैं और ये लंग्स से निकल के आपकी ईसोफेगस में आ जाता है। आया समझ में आप लोगों को? तो ईसोफेगस से अब ये वापस एलिमेंट्री कैनाल में जाएगा। अब की बार ये ग्रो हो चुका है बच्चा, ये फोर्थ स्टेज का लार्वा है और ये फोर्थ स्टेज का लार्वा अब स्टमक से वापस आपके इंटेस्टाइन में पहुंचेगा और इंटेस्टाइन में इसकी एक फाइनल मोल्टिंग होगी, फोर्थ मोल्टिंग होगी और फोर्थ मोल्टिंग के बाद सीधा एडल्ट बन जाएगा। तो ये देखो आपके वापस एडल्ट बन गया और एक बार यहाँ पे इसकी फोर्थ मोल्टिंग और, और होगी, फोर्थ मोल्टिंग। तो अपने पूरे लाइफ साइकिल में एस्केरिस कितनी बार मोल्टिंग करता है? चार बार करता है। पहली मोल्टिंग सॉइल में होगी बाहर, सेकंड और थर्ड मोल्टिंग लंग्स में होगी, और जो फाइनल मोल्टिंग होगी फोर्थ मोल्टिंग, उसके बाद लार्वा नहीं बनेगा। उस फाइनल मोल्टिंग के बाद जो निकलेगा एनिमल उसमें से बाहर, वो सीधा एडल्ट होगा और वो इंटेस्टाइन में ही ये फाइनल मोल्टिंग होगी और बच्चों आराम से वो वहाँ पे सर्वाइव करेगा और वापस एडल्ट बनेगा। और क्योंकि अंडे तो बहुत सारे होते हैं बच्चों, तो वहाँ पर ऐसे कई सारे एस्केरिस इकट्ठे हो जाएंगे। और ये जो एस्केरिस हैं ये हमारी इंटेस्टाइन की म्यूकोसा को भी डैमेज करते हैं। वहाँ पर जो डाइजेस्ट, वैसे खाने को तो इनको फूड अवेलेबल है, जो खाना हमारा है जिसे हम डाइजेस्ट कर रहे हैं उसी खाने को ये खा लेते हैं। मैंने आपको बताया भी था कि इनकी जो फेरिंग्स होती है वो मस्कुलर होती है और उसके पंपिंग एक्शन से ये इस तरह से फूड कंज्यूम करते हैं बच्चों, वहाँ रहते हैं। But at the same time ये हमारी थोड़ी जो म्यूकोसा है, हमारी इंटेस्टाइन की इनर जो लाइनिंग है, उसको भी डैमेज करते हैं, उसको भी नुकसान पहुंचाते हैं। और एस्केरिस से जो होने वाली डिजीज़ है उस डिजीज़ को हम एस्केरियासिस कहते हैं। आ, मैं इसके बारे में आपको बता देता हूँ यहाँ पर कि एस्केरियासिस यहाँ इस तरफ ले लेते हैं हम, एस्केरियासिस जो इससे डिजीज़ होगी उस डिजीज़ को हम एस्केरियासिस कहेंगे। और इसके जो सिम्टम्स हैं वो आपको बिल्कुल एक एक सिम्टम लाइन से याद रखना है, कोई ऑप्शन नहीं है आपके पास। एक तो बच्चों अगर किसी को पेट में एस्केरियासिस, एस्केरिस प्रेजेंट है तो उसको इंटरनल ब्लीडिंग होने के चांसेस रहते हैं, क्योंकि ये इंटेस्टाइन की वॉल को कभी कभार उसे कुतरता रहता है, काटता रहता है और वहाँ से फिर ब्लड निकलने लगता है, तो इंटरनल ब्लीडिंग होती है। दूसरा मस्क्यूलर पेन भी होता है, मस्कुलर पेन, और बॉडी में अगर आपकी कोई पैरासाइट प्रेजेंट है तो उस इंसान को रेगुलर फीवर आ सकता है। चौथा, लगातार क्योंकि ब्लड लॉस होता रहेगा, ब्लीडिंग जो है ब्लड निकलता है, फीकल मैटर के साथ वो ब्लड बाहर निकल जाएगा, तो धीरे धीरे उसकी बॉडी में आरबीसी का जो काउंट है वो कम हो जाएगा, उसका हीमोग्लोबिन का जो क्वांटिटी है वो भी कम हो जाएगी और एक तरह से उसको एनीमिया भी हो जाएगा। तो there is another symptom anaemia. और कई बार एक बड़ी इंटरेस्टिंग प्रॉब्लम हो जाती है कि इतने ज़्यादा एस्केरिस वहाँ इकट्ठे हो जाते हैं कि वो आपस में ही एक दूसरे के साथ उलझ के हमारी जो इंटेस्टाइन है उसको ब्लॉक कर देते हैं और फिर जो हमारा फूड है वो आगे नहीं बढ़ पाता और सीवियर पेनफुल कंडीशन इसमें डेवलप हो जाती है। तो एक ये और इसका सिम्टम है blockage of blockage of intestinal passage, intestinal passage. तो ये आपको ऐसे कैसे जो सिम्टम्स हैं, ये मैंने पांच सिम्टम बताए आपको एस्केरियासिस के याद रखने हैं बच्चों। Is that clear? और अगर मैं आपसे यहाँ एक क्वेश्चन पूछूं कि अपने पूरे लाइफ साइकिल में एस्केरियस ईसोफेगस से कितनी बार गुजरता है, तो क्या जवाब दोगे आप? एनीवे मैं बता देता हूँ आपको, इसका जवाब होगा कि अपने लाइफ साइकिल में ईसोफेगस से दो बार गुजरता है। कैसे? कि पहली बार ये जो हमारा सेकंड स्टेज का लार्वा है, जब ये इसको मुंह में गया तो ये ईसोफेगस से ही इंटेस्टाइन में पहुंचेगा, पर अभी इंटेस्टाइन से लीवर, लीवर से हार्ट, हार्ट से लंग्स, और लंग्स से ये ट्रेकिया से होते हुए ऊपर आएगा, तो ऊपर आके ये वापस एक बार दूसरी बार जो है वापस ईसोफेगस से गुजरेगा। तो ये क्वेश्चन आपको एग्जाम में पूछा जा सकता है कि how many time it pass through the oesophagus during its migration in our body, तो आंसर आप दे देंगे कि it pass through the oesophagus two times, blockage of intestinal passage. Okay बच्चों, तो ये हमारा एस्केरिस का लाइफ साइकिल हो गया है। मैं आपको यहाँ पर देखिए आप इसको, आपको नोट्स बनाने के लिए ये चार्ट मैंने आपके सामने रखा है ताकि आप एक फ्लो चार्ट भी बना सकें। स्टार्टिंग कर रहे हैं हम यहाँ पर एम्ब्रियोनेटेड एग से। तो जो एम्ब्रियोनेटेड एग है उन्हीं से फर्स्ट स्टेज का लार्वा बनता है। उस फर्स्ट स्टेज के लार्वा में फर्स्ट मोल्टिंग होगी, तो फर्स्ट मोल्टिंग से सेकंड स्टेज लार्वा बनेगा। यही second stage larva infectious stage to human है। और अगर आपसे पूछा जाए कि ह्यूमन में इसका इन्फेक्शन कैसे होता है, तो human acquire the infection, human acquire the infection through, बताओ बच्चों, तो जवाब हो जाएगा contaminated, contaminated water, vegetables and fruits, या आप चाहो तो फूड भी इंक्लूड करना चाहें तो इस तरह से ये हमारी बॉडी में एंटर करेगा। और इट इज़ वेरी ऑब्वियस कि अगर कोई पॉपुलेशन ऐसी है किसी देश में या किसी स्टेट में या किसी सिटी में, कोई ह्यूमन पॉपुलेशन ऐसी है जहाँ ओपन डिफिकेशन बिल्कुल नहीं होता है, तो ऐसे में अगर ओपन डिफिकेशन नहीं होता है तो एस्केरिस अगर किसी पर्सन की बॉडी में है भी सही तो वो उस पर्सन की बॉडी के बाद किसी दूसरे पर्सन की बॉडी में कभी भी किसी भी तरीके से नहीं जाएगा। आया समझ में आपको? तो इससे आपको इम्पोर्टेंस समझ में आ गई होगी कि कई सारे पैरासाइट्स की जो इन्फेक्शन की चेन है उसको तोड़ने में ओपन डिफिकेशन को अवॉइड करना कितना हेल्पफुल हो सकता है। आगे बढ़ते हैं। ये जो सेकंड स्टेज का लार्वा है, it enter into the human body through contaminated food, water, और ये सीधा जाता है reach to, it reach to intestine. और इंटेस्टाइन से मैंने आपको बताया कि it penetrate the wall of intestine and travel to liver through hepatic portal vein. फिर हिपेटिक पोर्टल वेन से ये, ये लीवर में पहुंच गया, लीवर से ये जाएगा हार्ट में। हार्ट में ये कैसे जाएगा बच्चों? लीवर से हार्ट में हिपेटिक वेन के थ्रू जाएगा। और हार्ट से ये लंग्स में कैसे जाएगा? तो हार्ट से लंग्स में ये पल्मोनरी आर्टरी के थ्रू जाएगा। ठीक है, लंग्स में पहुंच गया ये। लंग्स में ये वहाँ एल्वियोलाई में आराम से ठंडी ठंडी हवा आ रही है तो वहाँ ये एल्वियोलाई में पहुँच जाएगा। वहाँ इसमें ये देखो सेकंड मोल्टिंग होगी तो थर्ड स्टेज लार्वा बनेगा। थर्ड स्टेज लार्वा में थर्ड मोल्टिंग होगी तो फोर्थ स्टेज का लार्वा बनेगा। फोर्थ स्टेज का जो लार्वा है it climb to trachea, trachea की तरफ ऊपर आएगा और it is swallowed into oesophagus. जैसे ये हमारे गले में पहुंचेगा, और अगर किसी इंसान ने ये गले में ये पहुंचा और उसको स्पिट आउट कर दिया, फेंक दिया है, तो वो पर्सन जो है वो बच जाएगा इन्फेक्शन से। लेकिन नॉर्मली ऐसा होता नहीं है, क्योंकि ये इतना छोटा होता है और क्वांटिटी इतनी नहीं है कि इंसान उसको स्पिट आउट करे, उसको महसूस भी नहीं होता है कि उसके गले में क्या है, तो वो उसको निगल ही लेगा। तो वो ट्रेकिया से निकला और ट्रेकिया के ठीक पीछे ईसोफेगस है, वहाँ चला जाएगा। वहाँ ये स्मॉल इंटेस्टाइन में पहुँचेगा और एक फाइनल फोर्थ मोल्टिंग करेगा और फोर्थ मोल्टिंग के बाद वहाँ एडल्ट एस्केरिस बन जाएगा। इज़ दैट क्लियर बच्चों? तो ये हमारा एक <coughs> एक एग्जाम्पल हमारा कंप्लीट होता है, वो है एस्केरिस के बारे में। अब आते हैं हम एक और एग्जाम्पल लेते हैं यहाँ पर, एस्केहेलमिन्थिस का मेंबर है और बड़ा ही फेमस है, उसका नाम है वुचेरेरिया बैंक्रॉफ्टाई। वुचेरेरिया बैंक्रॉफ्टाई। बच्चों, आपने नाम सुना होगा, इस वुचेरेरिया बैंक्रॉफ्टाई को हम फिलेरियल वर्म भी कहते हैं, फिलेरियल वर्म भी कहते हैं। और इंडिया में वुचेरेरिया की दो स्पीशीज़ जो हैं वो फेमस हैं। तो एक तो ये मैंने आपको बता दिया वुचेरेरिया वुचेरेरिया बैंक्रॉफ्टाई, और दूसरा जो है वो वुचेरेरिया मलई। ये साउथ इंडिया में ये स्पीशीज़ जो है वो ज़्यादा डोमिनेंट है, वहाँ कोचीन और केरला में ये स्पीशीज़ वहाँ मिलती है, वुचेरेरिया मलई, और ये दो स्पीशीज़ इंडिया में है। बच्चों ध्यान से सुनना है आपको कि ये जो है ये एक डाइजेनेटिक पैरासाइट है। तो अब आपको तो समझ में आ ही गया होगा, डाइजेनेटिक का मतलब इसके टू होस्ट्स होंगे, और इसका जो प्राइमरी होस्ट है वो तो ह्यूमन है, और इसका जो सेकेंडरी होस्ट है जो कि इसका वेक्टर भी है वो फीमेल क्यूलेक्स मॉस्किटो है, फीमेल क्यूलेक्स मॉस्किटो है, ये उसका सेकेंडरी होस्ट है। और क्योंकि यही डिजीज़ को एक जगह से दूसरी जगह स्प्रेड भी करता है तो ये इसका वेक्टर होस्ट है। बच्चों, इससे जो डिजीज़ होती है उस डिजीज़ को हम फिलेरियासिस कहते हैं। इससे जो डिजीज़ होती है उस डिजीज़ को हम फिलेरियासिस या फिर हम उसको एलिफेंटियासिस भी कहते हैं। और जैसा कि इसके नाम से आपको पता चल गया होगा, फिलेरियासिस, एलिफेंटियासिस, एलिफेंटियासिस, इसमें जो पाँव हैं वो बड़े मोटे-मोटे हो जाते हैं उस इन्फेक्टेड पर्सन के, और उस वजह से जो पाँव है वो हाथी के पाँव जैसा दिखाई देने लगता है, और इसलिए हम इस डिजीज़ को एलिफेंटियासिस कहते हैं। मेरे पास एक डायग्राम भी होगा, मैं आपको बताता हूँ, probably I have one diagram of that. तो ये देखिए, मैं आपको फिलेरियासिस का डायग्राम बताता हूँ। ये बच्चों देखिए, इस तरह का कंडीशन डेवलप हो जाती है, और इस डिजीज़ को हम फिलेरियासिस या हम इसे एलिफेंटियासिस कहते हैं। तो आप इसका पाँव देख सकते हो बच्चों कि कितना मोटा हो गया। अब आपके दिमाग में क्वेश्चन आएगा कि ये इसका पाँव इतना मोटा कैसे हो गया। तो मैं आपको बता देता हूँ कि ये जो मॉस्किटोज़ होते हैं फीमेल क्यूलेक्स, जब ये आपको काटते हैं, इसका इन्फेक्शन कैसे हो रहा है वो समझा रहा हूँ मैं आपको, कि जब ये आपको काटते हैं तो अपनी सलाइवा के साथ ये इसके छोटे-छोटे लार्वा होते हैं उनको आपकी बॉडी में इंजेक्ट करती है। उन छोटे-छोटे बच्चों को, उन छोटे-छोटे लार्वा को हम माइक्रोफाइलेरिया कहते हैं। और ये माइक्रोफाइलेरिया ब्लड के थ्रू आपकी बॉडी के जो लोअर लिम्ब हैं, जो दोनों पाँव हैं, और वहाँ पे जो जेनिटेलिया है, जो रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स है, उस एरिया में जो लिम्फेटिक वेसल्स होते हैं, अच्छा, आपको ये अब थोड़ा सा दिक्कत होगा कि ये लिम्फ क्या होता है और लिम्फेटिक वेसल्स क्या होते हैं, तो आप घबराएं नहीं। जब मैं आपको ब्लड वस्कुलर सिस्टम पढ़ाऊंगा तो मैं आपको लिम्फ के बारे में बहुत अच्छा एक्सप्लेनेशन दूंगा, आपको बड़े अच्छे से समझ में आएगा कि ये लिम्फ क्या होता है और लिम्फेटिक वेसल क्या होता है। लेकिन अभी हम उसकी डिटेल में नहीं जाएंगे, हम उसको पढ़ने नहीं बैठेंगे कि लिम्फ क्या होता है। तो आपको अभी इतना ही ध्यान रखना है कि it cause, it cause chronic inflammation. Chronic का मतलब होता है बेटा लंबे समय तक चलना है, है ना। दो तरह की कंडीशंस होती है क्रोनिक। बायोलॉजी में आप अगर आप पढ़ेंगे तो हमें कई बार डिजीजेज होती है, तो दो तरह के वर्ड्स होते हैं, क्रोनिक होता है और एक एक्यूट होता है। तो जैसे किसी इंसान का बीपी हाई है और उस हाई ब्लड प्रेशर के कारण उसकी किडनी जो में है डैमेज होने लग गया है और डॉक्टर ने बोला कि आपकी किडनी थोड़ी सी डैमेज हो रही है और अगर आपने अपने बीपी को कंट्रोल नहीं किया तो ये किडनी धीरे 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 और ख़राब होती जाएगी। और पता चला कि पाँच साल, छः साल, सात साल में उसकी किडनी धीरे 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 ख़राब होने लगी और जिस दिन किडनी ख़राब हो गई तो हम कहेंगे कि इसको रीनल फेलियर हो गया। लेकिन ये क्रोनिक रीनल फेलियर था। क्रोनिक का मतलब ये हो गया कि ये बीमारी पाँच साल में धीरे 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 बढ़ती गई है। तो कोई डिजीज़ अगर ऐसे धीरे धीरे होती है तो हम उसको कहते हैं क्रोनिक। और अगर कोई रातों रात कोई कंडीशन डेवलप हो जाए कि उस पर्सन ने कुछ ऐसा खा लिया पी लिया कि उसकी बॉडी में बैक्टीरिया घुस गए, बैक्टीरिया सीधी किडनी में पहुंचे और आज तो बंदा बिल्कुल ठीक था, शाम को बुखार आया, कल दिन भर बुखार में परेशान रहा और परसों डेथ ही हो गई, किडनी दोनों फेल हो गई उसकी, तो डॉक्टर इस केस में कहेगा कि उसको एक्यूट रीनल फेलियर हुआ है, मतलब अचानक सडनली एकदम जो चीज़ डेवलप होती है तो हम वर्ड यूज़ करते हैं एक्यूट। और अगर कोई कंडीशन, कोई डिजीज़ धीरे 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 डेवलप होती है तो हम उसको कहते हैं क्रोनिक। तो ये जो है बीमारी, इसमें it cause chronic inflammation. Inflammation मतलब बेटा एक तरह की स्वेलिंग है, और वहाँ पर स्वेलिंग के साथ साथ ग्रोथ भी है। तो ये इन्फ्लेमेशन मैं आपको आगे पढ़ाऊंगा, इन्फ्लेमेशन भी आएगा जब ब्लड पढ़ेंगे हम उस बारे में, इम्यून सिस्टम पढ़ेंगे, काफ़ी सारा पढ़ेंगे हम इन्फ्लेमेशन के बारे में भी। अभी आपको ये कुछ टर्म्स थोड़ा लर्न करना पड़ेगा, आपको याद रखना पड़ेगा। तो I repeat that this animal cause chronic inflammation of, of lymphatic vessels. कहाँ ये अटैक करता है? लिम्फेटिक वेसल्स में करता है, lymphatic vessels of the lower limb. Mostly इसका जो इफेक्ट आता है वो लोअर बॉडी पार्ट में आता है, लोअर लिम्ब में। और न सिर्फ लिम्ब, वहाँ पे जो जेनिटल ऑर्गन्स हैं, पेनिस और स्क्रोटम है, वहाँ पर भी इन्फेक्शन होता है। तो ये भी हमें ध्यान रखना है, क्वेश्चन आता है बिल्कुल ये जैसा मैं आपको लिख के दे रहा हूँ उसी तरीके से क्वेश्चन आता है, ध्यान रखना है। The genital organs also affected resulting in Resulting in gross deformities. Means बिल्कुल वो जो ऑर्गन है वो बिल्कुल डिफॉर्म हो जाएगा, उसका शेप जो है वो बिल्कुल बिगड़ जाएगा। और आपने देख ही लिया कि पाँव तो कितना बड़ा हो जाता है, तो न सिर्फ पाँव, एक पाँव या दोनों पाँव हो सकते हैं, साथ ही साथ स्क्रोटम और जो रिप्रोडक्टिव आसपास के जितने पेल्विक रीजन में जितने भी ऑर्गन्स हैं उन सब पर इफेक्ट पड़ सकता है। और आपको मैं ये भी बता दूं बच्चों कि इस डिजीज़ का कोई ट्रीटमेंट नहीं है। अगर ये एक बार हो गई तो फिर ज़्यादा से ज़्यादा इतना किया जा सकता है कि जितनी ये डिजीज़ प्रोग्रेस हो गई है, जितना इफ़ेक्ट आ चुका है, वहाँ उसको रोका जा सकता है कि हाँ अब इससे आगे इसको हम डिजीज़ को नहीं बढ़ने देंगे ट्रीटमेंट देकर। लेकिन हाँ जितना डैमेज हो चुका है उसका रिवर्सल नहीं हो सकता है बच्चों। तो ये ध्यान रखना है आपको कि it can not be cured, बढ़ गया तो रोका जा सकता है, पर जितना हो गया है उतना तो फिर वो कंडीशन रहेगी। तो ये मैंने आपको इसके सिम्टम्स बताए हैं और ये आपको अच्छे से याद रखना है कि इस डिजीज़ में क्या होता है, कौन सा पार्ट बॉडी का अफेक्ट होता है। तो आपको ध्यान रखना है कि लिम्फेटिक वेसल्स अफेक्ट होते हैं, लिम्फेटिक वेसल्स अफेक्ट होते हैं और कौन से पार्ट के, तो फिर आप बोलोगे कि लोअर लिम्ब के जो लिम्फेटिक वेसल्स हैं वो अफेक्ट होते हैं। और अगर एग्जाम में क्वेश्चन आता है कि क्या जेनाइटल ऑर्गन्स भी अफेक्ट होते हैं, तो आंसर हमारा रहेगा यस, जेनाइटल ऑर्गन्स भी इसमें अफेक्ट होते हैं और वो जो सारे स्ट्रक्चर्स हैं वो उनका शेप बिल्कुल बिगड़ जाता है। नाउ अब आपको यहाँ एक चीज़ ध्यान रखनी है बच्चों कि ये जो हमारा एनिमल है ये अंडे नहीं देता है। तो ये एक बड़ा हाई यील्ड क्वेश्चन बनता है कि ये जो वुचेरेरिया बैंक्रॉफ्टाई है ये वीवीपेरस है। तो ये जैसे किसी इंसान की बॉडी में उसकी लेग्स में वहाँ इसका इन्फेक्शन हो गया है और ये वहीं धीरे धीरे ग्रोथ कर रहे हैं, तो ऐसे में क्या होगा बच्चों कि ये वहाँ पर इसकी जो फीमेल होगी वो बच्चे देगी और इसके जो ऑफस्प्रिंग्स होते हैं, इसके जो ऑफस्प्रिंग्स होते हैं उनको हम नाम देंगे, अभी मैंने थोड़ी देर पहले ही बताया, माइक्रोफाइलेरिया, उन्हें हम माइक्रोफाइलेरिया कहते हैं। तो इंपॉर्टेंट है। और ये माइक्रोफाइलेरिया इतने छोटे होते हैं, माइक्रोस्कोपिक होते हैं कि हमारे ब्लड में सर्कुलेट होने लगते हैं। और जैसे ही कोई फीमेल मॉस्किटो ऐसे इन्फेक्टेड पर्सन को बाइट करेगी और उसका खून पिएगी तो माइक्रोफाइलेरिया मॉस्किटो की बॉडी में चले जाएंगे, क्यूलेक्स की बॉडी में। और फिर वही मॉस्किटो, फीमेल मॉस्किटो अगर किसी दूसरे हेल्दी पर्सन को बाइट करेगी तो अपनी सलाइवा जब रिलीज़ करेगी उसकी प्रोबोसिस से, तो उसी के साथ साथ प्रोबोसिस के साथ साथ ये जो माइक्रोफाइलेरिया है वो हेल्दी पर्सन की बॉडी में चले जाएंगे और वहाँ से वो लिम्फेटिक ऑर्गन में जाके सेटल हो जाएंगे और उस पर्सन को भी ये डिजीज़ डेवलप हो जाएगी। तो ये एक बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है कि नॉर्मली जितने भी एस्केलमिन्थीज के मेंबर्स हैं वो सारे अंडे देते हैं, ओवीपेरस होते हैं, पर ये ओवीपेरस नहीं है, ये जो है बच्चे देता है, ये वीवीपेरस है और इसके जो छोटे छोटे बच्चे होंगे उनको हम माइक्रोफाइलेरिया कहते हैं।
अब बच्चों आपसे एक क्वेश्चन और, कि कभी आपने सोचा कि ये फीमेल क्यूलेक्स ही वेक्टर क्यों होते हैं, मेल क्यों नहीं? जैसे अब हम मलेरिया की बात करते हैं तो मलेरिया जो होता है वो प्लाज्मोडियम से होता है, और प्लाज्मोडियम का जो वेक्टर है वो फीमेल एनोफिलीज है। और इसी तरह से अगर हम डेंगू की बात करें तो डेंगू का जो वेक्टर है वो वायरस से होती है डिजीज़ डेंगू, और लेकिन उस वायरस को स्प्रेड करने का काम फीमेल एडीज़ जो मॉस्किटो होता है वो करता है। तो तीन हमारे पास मॉस्किटो की स्पीशीज़ है और तीनों में फीमेल्स जो हैं वही वेक्टर है डिजीज़ की। तो आज को आपको मैं आज एक बड़ी मज़ेदार बात बताऊंगा कि जो ये तीनों मॉस्किटोज़ हैं या मॉस्किटोज़ की ये जो तीनों स्पीशीज़ है, इनमें जो ब्लड सक करने का काम है वो फीमेल्स ही करती है। समझ में आई बात आपको? मेल मॉस्किटोज़ आपको कभी आके बाइट नहीं करेंगे, वो आपको कभी नहीं काटते और वो आपका खून भी नहीं पीते। दुनिया में फीमेल्स ही खून पीने का काम करती है, मॉस्किटोज़ की बात कर रहा हूँ बच्चों में। तो अब हमारे दिमाग में ये भी क्वेश्चन आता है कि अगर फीमेल मॉस्किटोज़ ब्लड सक करती है, ब्लड खून पीती है, मेल मॉस्किटोज़ क्या करते हैं? मेल मॉस्किटोज़ हमारे घरों में आना ही पसंद नहीं करते, वो वो खेतों, वहाँ खेतों में या गार्डन्स में वहाँ बाहर रहते हैं, और वो जो फ्लावर्स, जो नेक्टर होता है, जो फूलों का रस होता है जिसको हम नेक्टर कहते हैं, वो वो नेक्टर के ऊपर फीड करते हैं। अब नेक्टर जो होता है वो तो मीठा शुगर ही होता है बिल्कुल, और उसी से उनका काम चल जाता है, उसी से उनको एनर्जी मिल जाती है। पर बेचारी जो फीमेल्स होती है उनको खाली एनर्जी से काम नहीं चलता, उनको अंडे भी देने होते हैं, नए नए एग्स बनाने होते हैं उनको, और एग में यॉक डालना होता है। यॉक होता है एग के अंदर स्टोर्ड फूड होता है। तो ऐसे में फिर बच्चों उनको प्रोटीन की भी रिक्वायरमेंट होती है फीमेल मॉस्किटोज़ को, और वो जो प्रोटीन है वो नेक्टर से नहीं मिल सकता, वहाँ से सिर्फ कार्बोहाइड्रेट मिलेगा, शुगर मिलेगा। तो ऐसे में जो फीमेल मॉस्किटोज़ है they has to feed upon, they have to feed upon blood. Blood पीने से, ब्लड मील अगर वो लेंगी तो ब्लड में उनको प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट सब कुछ मिल जाएगा। इंसेक्ट्स में बड़े बड़े इंटरेस्टिंग है, एक स्पाइडर होती है बच्चों, मैं आपको बताऊं, ब्लैक विडो स्पाइडर कहते हैं। तो उस ब्लैक विडो, विडो, विडो मतलब विधवा, आपको समझ में आ ही गया होगा। इस स्पाइडर की यह खासियत है कि जब ये मेल और फीमेल आपस में मेटिंग करते हैं, सेक्सुअल इंटरकोर्स करते हैं, तो मेल अपने स्पर्म्स जो हैं वो फीमेल की बॉडी में ट्रांसफ़र करता है सेक्सुअल इंटरकोर्स में, और जैसे ही ये मेटिंग का प्रोसेस पूरा हो जाता है, फीमेल का काम हो गया, उसको स्पर्म्स मिल गए, तो just after that sexual intercourse copulation के बाद वो जो फीमेल है वो मेल को मार के खा जाती है।
यानी कि उसने खुद ने ही अपने हस्बैंड को मार के खा गई वो। And that is the reason हमने इस स्पीशीज़ को नाम दिया black widow black widow spider का। एनीवे anyway, बेचारी वो अपने ही हस्बैंड को क्यों मार के खाया उसने? बच्चों वो ऐसा इसलिए करती है कि जिस हस्बैंड को उसने मार के खाया है, जिस मेल को उसने मार के खाया है, उससे उसको प्रोटीन मिलेगी। और खाने के बाद वो उस प्रोटीन से अपने एग्स बनाएगी और उन एग्स में जो उसने सेक्सुअल इंटरकोर्स में स्पर्म्स रिसीव किए थे, उन अंडों से बाद में वो उनका फर्टिलाइजेशन करेगी और फिर वो फर्टिलाइज्ड एग्स जो है वो बाहर रिलीज़ करेगी। तो अगेन ऐसा उसने अपने प्रोटीन की जो डाइट है, प्रोटीन की जो रिक्वायरमेंट है, उसको पूरा करने के लिए इस तरह से उसने किया। तो बच्चों ये हमारा दूसरा एग्जाम्पल हो गया। पहला एग्जाम्पल हमारा एस्केरिस है, ये मैंने आपको बता दिया है। फर्स्ट एग्जाम्पल हमारे पास एस्केरिस रहेगा। दूसरा एग्जाम्पल हमारे पास वुचेरेरिया हो गया, वुचेरेरिया बैंक्रॉफ्टाई या वुचेरेरिया मलई, और इसको हम फिलेरियल वर्म भी कहते हैं। इससे जो डिजीज़ होती है उस डिजीज़ को मैंने आपको ये बता दिया, उसको हम फिलेरियासिस या एलिफेंटियासिस कहते हैं। ये बच्चों वीवी पैरस है, बच्चे देता है, अंडे नहीं देता है, और इनके जो छोटे-छोटे बच्चे होते हैं उन बच्चों को हम माइक्रोफाइलेरिया कहते हैं। और ये मॉस्किटोज़ जब हम बाइट करेगा तो मॉस्किटोज़ की बॉडी में ये माइक्रोफाइलेरिया चले जाएंगे और फिर वही मॉस्किटो कभी किसी हेल्दी पर्सन को बाइट करेगा तो उसके साथ वो वहाँ रिलीज़ हो जाएंगे और उसको इन्फेक्ट करेंगे। तो आप ये देख लीजिए कि प्राइमरी होस्ट ह्यूमन हो गया और जो सेकेंडरी होस्ट है वो फीमेल क्यूलेक्स मॉस्किटो है, और इसको हम वेक्टर होस्ट भी कहते हैं क्योंकि यही तो डिजीज़ को स्प्रेड कर रहा है, इसलिए हमने इसको वेक्टर होस्ट भी कहा। दूसरा आपको ध्यान रखना है कि ये बॉडी के कौन से पार्ट को अफेक्ट करता है, तो ये लिम्फेटिक वेसल्स को अफेक्ट करता है, लिम्फेटिक ग्लैंड्स को अफेक्ट करता है। मैं लिम्फेटिक वेसल्स के साथ लिम्फेटिक ग्लैंड्स भी लिख देता हूँ यहाँ, लिम्फेटिक ग्लैंड्स। अब ये क्या होती है लिम्फेटिक ग्लैंड्स, ये समय आने पर आपको बता दिया जाएगा। और पर्टिकुलरली जो लोअर बॉडी पार्ट है वहाँ ही इसका अफेक्ट रहता है। आगे बढ़ते हैं बच्चों, एक और एग्जाम्पल लेते हैं अब हम। ये देखिए आप एलिफेंटियासिस, और let's talk about third example हम डिस्कस करें और वो ले लेते हैं एंटीरोबियस। एंटीरोबियस, और इसको हम बच्चों पिन वर्म के नाम से जानते हैं या फिर हम इसको सीट वर्म भी कहते हैं। ये बच्चों इंटेस्टाइनल पैरासाइट है, लेकिन ये लार्ज इंटेस्टाइन में रहता है, लार्ज इंटेस्टाइनल पैरासाइट। और जो एस्केरिस है वो स्मॉल इंटेस्टाइनल पैरासाइट है, ये लार्ज इंटेस्टाइनल पैरासाइट है। और हाँ, ये तो बच्चों मोनोजेनेटिक है, यानी कि एक ही होस्ट है, सिंगल होस्ट। कौन? ह्यूमन, करेक्ट। तो मेल और फीमेल दोनों वहीं रहते हैं, लार्ज इंटेस्टाइन में रहते हैं। बड़ा मज़ेदार है इसमें भी। और जब इंसान रात को सोता है, नींद में होता है, तो जो फीमेल है वो लार्ज इंटेस्टाइन से नीचे की तरफ बाहर निकलने की कोशिश करती है, और जो एनस है वहाँ एनस के वहाँ आती है, वहाँ पे अपने अंडे देती है। तो एनस में वहाँ जो स्किन के जो फोल्ड्स हैं, जिनको हम एनल फोल्ड्स कहते हैं, उन एनल फोल्ड्स में ये अपने एग्स डिपॉजिट करके फीमेल वापस अंदर ऊपर चढ़ जाती है एलिमेंट्री कैनाल में। अब इंसान जब उठता है तो नेक्स्ट डे उसकी जो एनस जो ओपनिंग है वहाँ पे उन एग्स की वजह से उसको ईचिंग सेंसेशन होता है, और उस ईचिंग सेंसेशन से वो ऑब्वियसली स्क्रैच करने की कोशिश करेगा, और जब वो वहाँ स्क्रैच करेगा तो वो जो एग्स हैं वो उसके नेल्स में वहाँ डिपॉजिट हो जाएंगे। और अब ज़रा सोचिए आपकी वो जो इंसान है वो पानी पताशे वाला है या कोई मिठाई वाला है या कोई कुक है, खाना खिलाने वाला है, इस तरह का अगर वो कोई पर्सन है तो वो अपने हाथों को जहाँ जहाँ डालेगा। अब की बार जब आप पानी पताशे खाएं तो इस बात को ज़रूर याद रखिएगा कि अब ठीक है मैं ज़्यादा नहीं बोलता हूँ, तो वो अपने हाथों को जब उस पानी के पताशे के साथ अंदर तक डुबोता है और फिर हम बड़े मज़े से उन पानी पताशों को खाते हैं, गोलगप्पों को खाते हैं, तो ध्यान रखिएगा कि इससे हमें एंटीरोबियस या पिन वर्म, सीट वर्म का इन्फेक्शन हो सकता है और ये हमारी बॉडी में आ जाएगा। तो that's it. इसको सीट वर्म क्यों कहा, क्योंकि आप समझ में आ ही गया होगा कि एनस के वहाँ ये डिपॉजिट करता है। पिन वर्म तो इसका शेप जो है बड़ा माइक्रोस्कोपिक पिन जैसा होता है, इसलिए हमने इसको पिन वर्म का। ये हमारे पास थर्ड एग्जाम्पल हो गया, एंड this is enough. इसके बारे में और ज़्यादा बात नहीं करेंगे हम। फोर्थ एग्जाम्पल ले लेते हैं हम, एनसाइलोस्टोमा। इनके ये जो कॉमन नेम बता रहा हूँ बच्चों वो आपको याद रखने हैं। इसको हुकवर्म कहते हैं बच्चों, एनसाइलोस्टोमा हुकवर्म कहते हैं। और ये भी हमारी स्मॉल इंटेस्टाइनल पैरासाइट है, ये भी स्मॉल इंटेस्टाइन में रहता है, तो स्मॉल इंटेस्टाइनल पैरासाइट है। और आ, क्योंकि इंटेस्टाइन में रहता है तो इसके जो एग्स हैं वो बाहर कैसे निकलेंगे, तो eggs comes out through through defecation. Defecation से इसके अंडे बाहर आ जाते हैं, डिफिकेशन से वो अंडे जो हैं वो बाहर आ जाएंगे। और इसके बाद बड़ा इंटरेस्टिंग है कि जब हम उन खेतों में चलते हैं, ये ये मुँह के थ्रू एंटर नहीं करता है बेटा। इसका जो लार्वा होता है वहाँ बाहर मिट्टी में इसका लार्वा निकल जाएगा और वो जो लार्वा है वो लार्वा बच्चों उसके मुँह के वहाँ पर छोटे छोटे से हुक्स होते हैं। तो अगर कोई इंसान बेयर फुट, बिना चप्पल बिना जूतों के घास में चल रहा है या खेत में चल रहा है, कहीं पर भी चल रहा है, तो इसका जो लार्वा है वो इसकी दोनों उंगलियों, पाँव की जो उंगलियाँ होगी वहाँ से ये स्किन को पेनिट्रेट करके बॉडी में घुसेगा और ब्लड में आ जाएगा और ब्लड से फिर सीधा वही रूट रहेगा इसका। ब्लड से एक बार ये पहले हार्ट में पहुंचेगा, हार्ट से लंग्स में जाएगा और लंग्स से वो वैसे ही जिस तरह से एस्केरिस क्लाइंब करता है, ये क्लाइंब करके वहाँ ऊपर तक आएगा, हमारे गले में आएगा, हम कफिंग करेंगे हल्का सा और उसको स्वेलो करेंगे तो ये फिर इंटेस्टाइन में चला जाएगा। तो ये बड़ा इंटरेस्टिंग है कि ये स्मॉल इंटेस्टाइनल पैरासाइट है। यहाँ से क्या इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है कि ये स्मॉल इंटेस्टाइनल पैरासाइट है, पर इन्फेक्शन जो होगा वो फूड या वाटर से नहीं होगा, कंटामिनेटेड फूड या वाटर। नॉर्मली क्या होता है बेटा कि जितने भी इंटेस्टाइनल पैरासाइट्स होते हैं उनका जो इन्फेक्शन होता है वो कंटामिनेटेड वाटर या फूड से होता है। ये इंटेस्टाइनल पैरासाइट तो है बट इन्फेक्शन जो होगा वो ध्यान रखना है कि the parasite, the larva enter into the body by penetrating the skin, penetrating the skin. और फिर स्किन से कहाँ जाएगा ये? स्किन को पेनिट्रेट करके ये हमारे ब्लड में पहुँच जाएगा, ब्लड से ये हार्ट में जाएगा, हार्ट से ये लंग्स में जाएगा, लंग्स से वो बिल्कुल जैसा कि मैंने आपको बताया ट्रेकिया में पहुंचेगा और ट्रेकिया से फिर ये ईसोफेगस, ईसोफेगस और ईसोफेगस से फिर ये इंटेस्टाइन में चला जाएगा, फिर वहीं रहेगा ये। तो समझ में आ गया आपको, स्मॉल इंटेस्टाइनल पैरासाइट है, एनसाइलोस्टोमा, हुकवर्म कहते हैं हम इसको। अब हुकवर्म इसको ऐसा नाम क्यों दिया वो आपको समझ में आ गया, क्योंकि लार्वा जो होता है उसके पास स्किन के अंदर पेनिट्रेट करने के लिए हुक्स होते हैं। आगे बढ़ते हैं बच्चों, हम हमारे चार एग्जाम्पल यहाँ पर हो गए हैं और let's talk about another interesting example. पांचवा मैं लेता हूँ ड्रेकनकुलस, बड़ा ही फेमस है ये ड्रेकनकुलस मेडिनेंसिस। इसको बच्चों हम गिनी वर्म भी कहते हैं, गिनी वर्म भी कहते हैं। और बच्चों ये हमारी स्किन में पैरासाइट है, ह्यूमन में पैरासाइट Under the skin, skin के नीचे रहता है ये हमारी, ठीक है बच्चों। और ये डाइजेनेटिक है, यानी कि दो होस्ट होंगे। तो प्राइमरी होस्ट तो मैंने आपको बता ही दिया कि मैन है, सेकेंडरी होस्ट जो है वो साइक्लोप्स है। अब आप पूछोगे कि साइक्लोप्स क्या होता है, तो मैं बता देता हूँ आपको कि साइक्लोप्स जो है वो एक छोटा एक्वेटिक आर्थ्रोपोड है, एक्वेटिक आर्थ्रोपोड है और क्रस्टेशिया उसका क्लास है, उसमें इंक्लूडेड है ये, क्रस्टेशिया में आता है ये। तो बच्चों ध्यान रखना है आपको, ये मैं पढ़ूँगा आपको क्रस्टेशिया वगैरह सारा, जब हम आर्थ्रोपोडा में पहुँचेंगे तब उस समय इनके बारे में डिस्कशन करेंगे। तो इसके दो होस्ट हो गए, प्राइमरी होस्ट मैन है और जो सेकेंडरी होस्ट है वो इसका साइक्लोप्स है। अब मैं आपको समझाऊँ, इसका भी मेरे पास डायग्राम होगा, मैं बताता हूँ आपको। हम्म, ये देखो, ये इसका डायग्राम है। ये देखिए बच्चों आप, ये जो वाइट कलर का आपको दिखाई दे रहा है, ये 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 धागे जैसा जो दिखाई दे रहा है, ये गिनी वर्म ही है बच्चों। इसमें क्या होता है कि ये हमारे स्किन के नीचे रहता है और जब इसकी फीमेल को अंडे देने होते हैं तो ये फीमेल क्या करती है कि स्किन को पंक्चर करके अपनी बॉडी का पीछे वाला हिस्सा बाहर निकालती है और पर्टिकुलरली ऐसे पार्ट पर निकालती जो नॉर्मली गीले हो सकते हैं, यानी कि जैसे हमारे हाथ है ना, फिंगर्स और हमारी जो वो वाला एरिया, या जैसे कि इस डायग्राम में दिख रहा है उसका पाँव जो है नीचे, वहाँ ये बाहर निकलता है। और इसका, इस एनिमल का एम ये है कि इंसान जो जब ये छेद में से बाहर निकलेगा और वहाँ पर ये अंडे डिपॉजिट कर देगा अपनी स्किन पे, और हम हमारे हाथों को या पाँव को जब धोएंगे तो धोते समय ये अंडे जो है वो पानी में चले जाएंगे और पानी में रहता है साइक्लोप्स। तो साइक्लोप्स क्या करेगा कि उन अंडों को खा जाएगा, लेकिन ये अंडे उसके बॉडी में जाने पर डाइजेस्ट नहीं होंगे, बल्कि ये साइक्लोप्स की बॉडी में रहेंगे। और फिर जिस जगह पर, जिस तालाब में या जिस कुएं में जाकर हमने कुएं में बावड़ी में जाके पाँव धोए हैं उस इंसान ने, तो गांव का कोई दूसरा, कुछ कोई दूसरी महिला, अब गांव में ऐसा ही चलता है, पुराने ज़माने में ऐसा ही चलता है कि तालाबों से और कुओं से जो पानी है वो लेके आ जाते हैं, बिना छाने ही लेके आ जाते हैं, और छानते हैं तो भी वो कपड़ा इतना रफ होता है कि उसमें से ये साइक्लोप्स वगैरह सारे फिल्टर हो ही नहीं पाते हैं ढंग से। तो इस तरह से ये पानी में आ जाता है। और जब एक हेल्दी पर्सन उस पानी को पिएगा तो पानी में वो साइक्लोप्स भी उसके पेट में चले जाएंगे। तो साइक्लोप्स तो डाइजेस्ट होकर मर जाएगा, लेकिन साइक्लोप्स की बॉडी में से ये बाहर निकल जाएंगे और फिर ये हमारी इंटेस्टाइन को पेनिट्रेट करके स्किन के नीचे पहुंच जाएंगे। ये स्किन में वहीं पर रहते हैं। तो आया समझ में आपको बच्चों?
ये इस तरह से इसका लाइफ साइकिल है। तो दो इसके होस्ट हैं, हमको ध्यान रखना है कि <clears throat> डाइजेनेटिक है ये, प्राइमरी होस्ट मैन हो गया और सेकेंडरी होस्ट इसका साइक्लोप्स हो गया। कहाँ रहता है तो ये आपको ध्यान रखना है कि it is a parasite under the skin. अच्छा, इसमें एक बड़ी इंटरेस्टिंग बात है कि जब वो फीमेल बाहर निकलती है स्किन को पंक्चर करके, तो इंसान को तो दिख ही जाएगा कि यार ये मेरी स्किन में से कीड़ा बाहर आ रहा है। तो कई बार क्या करता है कि इंसान उस कीड़े को पकड़कर खींचने की कोशिश करता है कि पूरा बाहर निकाल दूँ मैं उसको, और इस चक्कर में क्या है वो बाहर तो निकल नहीं पाता है, वो टूट जाता है। तो आ, थोड़ा सा 10-20% पार्ट तो आपके हाथ में आ गया और 70-80% स्किन के नीचे ही रह गया और अंदर वो मर जाएगा। और मरने के बाद वो धीरे धीरे वहाँ डिटेरियोरेट होता है और वहाँ इन्फेक्शन हो जाता है। तो अब तक तो खाली जैसा कि इस डायग्राम में आपको दिखाई दे रहा है कि ये इतना सा आपको यहाँ पर डैमेज हुआ है, यहाँ इन्फेक्टेड एरिया, लेकिन अगर वो अंदर इतना लंबा है तो फिर ये पूरा एरिया जो होगा वो बच्चों उसका आ, सड़ने लगेगा और वहाँ पर इन्फेक्शन हो जाएगा। तो जो धीरे धीरे लोगों ने सीख भी लिया कि इसको बाहर कैसे निकालना है, तो जैसा कि इस डायग्राम में दिखाई दे रहा है, आ, मैं भी जब छोटा था तो मैंने भी गांव में इस तरह के पेशेंट देखे हुए हैं बच्चों। अब तो धीरे धीरे ये इरेडिकेट हो चुका है। दो हज़ार अट्ठारह में पूरे वर्ल्ड में सिर्फ चालीस या बयालीस कुछ केसेस आए, अदरवाइज़ ऑलमोस्ट ये डिजीज़ इरेडिकेट हो चुकी है। पहले बड़ी ये राजस्थान में भी बड़ी फैली हुई थी और इसको कॉमनली नारू रोग कहा जाता था, ड्रैकनकुलस को नारू रोग के नाम से जानते थे। तो इसमें करते क्या है बच्चों की जैसे ये थोड़ा सा बाहर निकलने की कोशिश करता है तो हम इसको हल्का फुल्का खींच लेते हैं और जैसा कि ये दिखाई दे रहा है माचिस की तीली, वहाँ पे उसको लपेट के बांध लेते हैं। हम पूरा खींचेंगे नहीं उसको, अब एनिमल अंदर जा ही नहीं सकता है क्योंकि उसको बांध दिया गया है यहाँ पे, तो वो थोड़ा थोड़ा और बाहर निकलता है तो हम अगले दिन इसको थोड़ा सा और लपेट लेते हैं। फिर ये तीसरे दिन थोड़ा और बाहर निकलता है तो हम इसको थोड़ा थोड़ा और लपेट लेते हैं और लपेट के बांध लेते हैं और धीरे धीरे कोशिश करके इसको बॉडी से पूरा बाहर निकाल देते हैं। और अगर खींच के बाहर निकाल दिया और इसको तोड़ दिया तो बचा हुआ पार्ट अंदर मर जाएगा और वो सड़ेगा। न सिर्फ वो डिटोरियोरेट होगा, इवन हमारा जो टिश्यू होगा वो पूरा इस तरह से उसमें इन्फेक्शन हो जाएगा। तो ये मैंने आपको किसके बारे में बताया बच्चों, ये मैंने आपको ड्रैकनकुलस के बारे में बताया। हम्म, और ध्यान रखना है कि इसका इन्फेक्शन कैसे होता है। तो ये इसका इन्फेक्शन जो होता है वो कंटेमिनेटेड, कंटेमिनेटेड वाटर से होगा। और इसीलिए पुराने ज़माने में, लाइक आज से कुछ बीस तीस साल पुरानी बात करें तो जो गवर्नमेंट है वो कुओं में रेगुलरली लाल दवा डाली जाती थी, पोटेशियम परमैंगनेट डालते थे। जिस जिस गांव में इस तरह से नारू के पेशेंट मिलते हैं तो वहाँ पर वो डॉक्टर्स और हेल्थ वर्कर्स जो हैं वो जाके उन कुओं में लाल दवा डाल देते हैं। लाल दवा मतलब पोटेशियम परमैंगनेट। तो ये जो दवाई है ये उसमें जितने भी साइक्लोप्स या दूसरे कोई भी एनिमल छोटे छोटे जो पानी में हैं उन सबको मार देते हैं और इस तरह से इसकी चेन, इन्फेक्शन की चेन को तोड़ने की कोशिश की जाती है। तो बच्चों ये हो गया हमारे पास ड्रैकनकुलस। ड्रैकनकुलस के बाद हमारे पास एक और एग्जाम्पल है अभी, और ये है लोआ लोआ।
लोआ लोआ, इसको बच्चों हम अफ्रीकन आई वर्म कहते हैं, अफ्रीकन आई वर्म कहते हैं। और ये भी बच्चों डाइजेनेटिक पैरासाइट है। प्राइमरी होस्ट इसका ह्यूमन है और जो सेकेंडरी होस्ट है वो मैंगो फ्लाई है। जो सेकेंडरी होस्ट है वो मैंगो फ्लाई है। और बच्चों इसको आई वर्म इसलिए कहते हैं कि कई बार ऐसा होता है कि ये, ये वैसे बेसिकली हमारी स्किन के अंदर पैरासाइट है। ये बिल्कुल जिस तरह से हमने अभी देखा कि हमारा ड्रैकनकुलस था, उसी तरीके से ये भी अंडर द स्किन, लेकिन ये बॉडी में जब माइग्रेट करता है तो माइग्रेट करते समय ये कई बार आँख के वहाँ से कॉर्निया से होकर गुजरता है, और जब ये कॉर्निया से होकर वहाँ गुजर भी जाता है या वहाँ वो अटक भी जाता है तो ऐसे में ये आपको आँख में वहाँ दिखाई देने लगता है। और मेरे पास इसका भी फोटोग्राफ है, मैं आपको दिखा देता हूँ इसके बारे में भी। ये देखिए कि किस तरह से ये दिखाई देता है। ये डायग्राम देखिए बच्चों आप, और आपको दिख गया होगा कि ये जो है यहाँ पर दिखाई दे रहा है आपको क्लियरली। ये यहाँ पर ये देखो इस तरह से ये, तो ये अफ्रीकन आई वर्म है, लोआ लोआ इसका साइंटिफिक नेम है। अब मैं इसको थोड़ा छोटा कर देता हूँ, इधर ध्यान दें। और आपको ये ध्यान देना है कि ये डाइजेनेटिक पैरासाइट है, प्राइमरी होस्ट इसका ह्यूमन है और सेकेंडरी होस्ट इसका मैंगो फ्लाई है। और जो इन्फेक्शन होगा वो इस मैंगो फ्लाई बाइट के, उसके बाइट से होगा, bite through mango fly. Otherwise ये इन्फेक्शन जो है हमारी बिनिथ द स्किन, जो सबक्यूटेनियस होता है, स्किन के नीचे का जो पार्ट है वहाँ ये रहता है। It live in the subcutaneous tissue. Subcutaneous का मतलब होता है बच्चों स्किन के नीचे वाला जो पार्ट होता है, हाँ, वहाँ। ठीक है, इसमें ज़्यादा कुछ नहीं है, बस आपको इतना ही पूछा जाएगा कि अफ्रीकन आई वर्म कौन है, लोआ लोआ, और इसका प्राइमरी होस्ट और सेकेंडरी होस्ट आपको ध्यान रखना है। एक और एग्जाम्पल लेते हैं हम, Trichuris. There is another example, Trichuris, और Trichuris is commonly known as whipworm. The Trichuris is commonly known as whipworm, और ये भी हमारी लार्ज इंटेस्टाइन में पैरासाइट है, लार्ज इंटेस्टाइनल पैरासाइट है। ठीक है, इसका लाइफ साइकिल हम नहीं पढ़ेंगे ज़्यादा। इन्फेक्शन थ्रू कंटामिनेटेड फूड है, infection through contaminated Food and water, that's it. इसमें आपको इतना ध्यान रखना है, इसका कॉमन नेम याद रखना। मैंने जितने भी कॉमन नेम बताए उन वो आप ध्यान रखना। विप वर्म कौन सा है, अफ्रीकन आई वर्म कौन सा है, गिनी वर्म कौन सा है, या ड्रेकन उसके लिए हमने क्या बात करते हैं, वुचेरेरिया के हम फिलेरिया कहा हमने उसको, फिलेरियल वर्म। एक और लेते हैं एग्जाम्पल, और ये है ट्राइकिनेला। ट्राइकिनेला बच्चों ये तो कई सारे एनिमल्स में मिलता है, ह्यूमन में भी मिलता है, पिग में भी मिलता है, बेयर जो होते हैं उनमें भी मिलता है, और ये भी इंटेस्टाइनल पैरासाइट है, ये भी इंटेस्टाइनल पैरासाइट है। और इसमें से जो क्वेश्चन आएगा वो ध्यान रखना है कि ये भी विविपेरस है बच्चों। तो अब तक हमारे पास दो विविपेरस हो गए। एक मैंने आपको बता दिया पहले, जो हमारा फिलेरियल वर्म था, माइक्रोफाइलेरिया उसके बच्चे होते हैं, वो भी विविपेरस है, और ये भी हमारा विविपेरस है। ठीक है बच्चों, और इसमें इन्फेक्शन कैसे होगा, तो इन्फेक्शन is through muscles. अगर कोई इंसान पिग को खाएगा या बेयर को खाएगा, बेयर को भी खा लेते हैं उधर अलास्का वगैरह में खाते हैं, तो इस तरह से हो जाएगा। तो infection is through is by eating, is by eating infected meat of pig या बेयर जैसे एनिमल्स का। तो दैट्स इट बच्चों, इस तरह से ये मैंने ज़्यादा एग्जाम्पल नहीं लिए हैं, आठ एग्जाम्पल ही लिए हैं। काफ़ी लंबा चल गया हमारा ये एग्जाम्पल वाला पार्ट ही, लेकिन इससे एक चीज़ क्लियर होती है कि हमारे दो पार्ट कंप्लीट होते हैं। क्लासिफिकेशन वाला पार्ट तो हमने कंप्लीट किया ही है, लेकिन हमने ह्यूमन हेल्थ और जो डिजीजेज से रिलेटेड है, मैंने आपको पहले भी बताया है कि हेलमिंथोलॉजी जो है वो बड़ी इंपॉर्टेंट पार्ट है और कई सारे जो क्वेश्चंस हैं वो यहाँ से पूछे जाएंगे। तो आपको ये ज़्यादा नहीं लिए हैं मैंने, एट एग्जाम्पल्स लिए हैं। आप इन एट एग्जाम्पल्स को अच्छे से लर्न करें, उनके कॉमन नेम लर्न करें, ध्यान रखें कि उनसे कौन सी डिजीज़ हो रही है, बॉडी में इन्फेक्शन कैसे होता है, किसके कितने वेक्टर हैं, मोनोजेनेटिक है, डाइजेनेटिक है, ये सारी चीज़ें आपको इसमें ध्यान रखना है। इसी के साथ अब हमारा ये लेक्चर हम यहाँ ख़त्म करते हैं और नेक्स्ट फाइलम में मिलते हैं हम एनिलिडा के साथ। Thank you बच्चों।